इस lockdown students के बहुत ज्यादा loss हो रहे, तो teachers सोच रहे क्यों न हम online class करवाते हैं, तो online class कौन से best app होने वाले online class करवाने के लिए So guys, बहुत सारे school में online class start हो चुका है, बहुत सारे school online class start करवाने वाले, बहुत सारे coaching students भी online class सा भी करवा रहे तो इन सब में सबसे बढ़िया best app कौन से होने वाले online class करवाने के लिए, आप अगर एक student है, तो आप अपने teacher को prefer कर सकते हैं, यह सारे app online classes करवाने के लिए आप अगर एक teacher है, तो आपको यह video जरूर से पूरा देखना चाहिए, तो हमारा list में सबसे पहला app का नाम है Google Meet, यह Google का official app है 9.7 MB का, सिर्फ और सिर्फ 9.7 MB का light, बहुत ही light app आपको देखने को मिलता है, तो यह video conferencing app है, आप एक अगर teacher है, तो आप अपने students को पढ़ा सकते लाइब video call के थूरू, तो इसमें up to 250 participants add हो सकते है, one time है, means एक बार आप अगर video call करते हैं, तो 250 student को एक साथ पढ़ा सकते है, लाइब video call के थूरू, तो इसमें कैसे होता है, देखिए, आपको एक link generate करना होता है, उस link को आपने students के साथ share करना होता है, आप WhatsApp के थूरू, वह ऌढ़ाी तो link share कर सकते हैं, जैसे आप link share करते हैं, तो आपके students, आप उस link के थूरू आपके video call को, विडियो call में add हो सकते हैं, विडियो call में जैसे add होता है, आपके प्र milli students add होते हैं, तो up to 250 students, एक साथ add कर सकते हैं, एक उसके बाद साथ अन्यूरू पाद आप लाइब सा यह भी Google का ऑफिसेल यह इस एप में क्या होता है आपको एक classroom generate करना पड़ता है उस classroom का code अपकने students के साथ share करना होता है अलाइक आप अगर school के principle है तो आप अगर classroom generate करते तो आप अपने teachers को भी बहुत सारे teachers को भी add कर सकते और अपने students को भी add कर सकते और आप single कोई coaching के institute है और आप सिर्फ single teacher है तो आप सिर्फ अपने student को add कर सकते इसके बाद क्या होता है दिखिए इसमें आप question दे सकते है उसके answer लिख के दे सकते है या तो आप कुछ अपने student को task दे सकते है लाइक यह question लिख दिए और जितने भी student है उसका answer इसमें पोस्ट करो लिख के पोस्ट करो या तो आप मिस कोई भी note share कर सकते मिस आप अपने student को task देते होंवर्क देते आपके student जो वह notes के तो आपको answer दे देते जो answer होना चाहिए तो इस तरह से गूगल classroom से भी आप online class ले सकते बट यह कोई video conferencing अपने आपको online बस notes वगेरा share करना आपको task देना आपको answer share करना है note share करना उस type से यह Google classroom work करता है तो यह आप भी आप जरूर से यूज कर सकते है इसके बाद हमारे list में जो third और लास्ट एप है उसका नाम है participants at a time आप add कर सकते हैं एक single time में आप 100 student को एक साथ पढ़ा सकते हैं इसमें क्या होता आप वीडियो कॉल के थो पढ़ा सकते हैं या फिर जैसे वीडियो कॉल में यह तो आप अपने online classes तो यह तीनों एप से आप online classes ले सकते हैं आप अगर एक टीचर है तो आपको यह एप इंस्टॉल करके अपने इस्टूइंट को पढ़ाना चाहिए online और आप अगर इस्टूइंट है तो अपने टीचर के साथ सेर कीजिए कि आप इन सारे एप त्रू आप online class लीजिए हम तो आपको अगर वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करके इसे और वीडियो के लिए एड़ वीडियो लाइक जरू किजिएगा थैंक्यू गास थैंक्स फूर वाचिंग